Nawada से बड़ी खबर, पुलिस पर बालू माफियाओं का हमला, दो जवान घायल, एफआईआर दर्ज। Nawada जिले के मेसौर थाना क्षेत्र से बड़ी खबर है। पवई बालू घाट पर बालू माफियाओं ने पुलिस पर हमला कर दिया है। इस दौरान दो पुलिस के जवान घायल हो गए हैं। पुलिस ने माफियाओं पर एफआईआर दर्ज कर ली है। पवई बालू घाट में बालू के अवैध खनन की सूचना पर कार्रवाई करने गई मेसौर थाना की पुलिस पर बालू माफियाओं द्वारा हमला कर दिया गया, जिसकी सूचना के बाद घटनास्थल पर पहुंची मेसौर थाना की पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक ट्रैक्टर, एक बाइक जब्त कर लिया और एक व्यक्ति को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। वहीं पुलिस की भनक लगते ही बालू माफिया और उसके गुर्गे फरार हो गए। इधर झड़प में घायल पुलिसकर्मियों को सीएचसी मेसौर में इलाज कराया जा रहा है। घटना के संबंध में मेसौर थानाध्यक्ष रुपेश कुमार ने बताया कि शनिवार की सुबह गुप्त सूचना मिली थी कि ढाढ़ा नदी में थाना क्षेत्र के पवई गांव के समीप बालू माफियाओं द्वारा अवैध बालू का खनन कर कई ट्रैक्टर से बालू का उठाव किया जा रहा है। सूचना के बाद मेसौर पुलिस बल चिन्हित स्थल पर पहुंची। वहां से ट्रैक्टर अवैध बालू लेकर आ रहा था। पुलिस को देख ट्रैक्टर चालक बालू लदे ट्रैक्टर के डला को काटकर ट्रैक्टर का इंजन लेकर भाग रहा था, जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया। जब्त ट्रैक्टर के डाला को पुलिस थाना लेकर जा रही थी, तभी ट्रैक्टर पकड़े जाने की सूचना के बाद बड़ी संख्या में बालू माफिया और उसके गुर्गे ने पुलिस टीम पर हमला कर दिया और पुलिस से जबरन ट्रैक्टर छुड़ाकर ले भागे। पुलिस पर हुए हमले में थाना में पदस्थापित सिपाही सह चालक अनुज कुमार दुबे एवं सिस्टी सिन्हा गंभीर रूप से घायल हो गए, जिनका इलाज सीएचसी मेसौर में कराया जा रहा है। चिकित्सा पदाधिकारी सुबीर कुमार ने बताया कि घायल सिपाही अनुज कुमार दुबे को चेहरे एवं सिर में सात टांके लगाने पड़े हैं, जबकि सिस्टी सिन्हा को इलाज के बाद छोड़ दिया गया है। वहीं पुलिस पर हुए हमले और झड़प के बाद मेसौर थानाध्यक्ष रुपेश कुमार के नेतृत्व में थाना की पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही एक ट्रैक्टर एवं एक बाइक को भी जब्त किया है। Nawada से सुरेश राय की रिपोर्ट।